अमेठी सांसद और केंदरिय मंत्री की संसदी शेत्य अमेठी में बिजेपी कारियाले पर भाषपा कारेकरताओं की अगवाई में पंडित दीन दयाल उपा ध्यायकी 103 वी जियन्ति मनाईगी पार्टी कारेयले पर आयोजित कारेकरम में तिलोई विधायक मयंकेश्वर शरण सिंग अमेठी विधायका गरीमा सिंग सहित बड़ी संख्या में कारेकरम में हिस्सा लिया कारेकरम को संभोधित करते हुए बिजेपिक के पूर्व जिला द्यक्ष और भाष्पा नेता हुमा शंकर पाले ने पंडित दीन दियाल उपा ध्यायकी एक आदर्श नेता थे उनको याद कर रहे हैं उनकी जनती मना रहे हैं उन्होंने पार्टी और संगठन को मजबूती दी है उनका यह कतम काफी सहारनी है पूर जिला द्यक्ष उमा शंकर पाले ने कहा कि संग का काम करते करते 1942 में उन्हीं जोनपूर का जीला प्रचारक बना दिया गया वही कारेकरम को लेकर अमेठी विधायक प्रती निदी आनंद विक्रम ने कहा कि इतने महान व्यस्तित्व के जीवन चरीतर पर चर्चा करने के लिए और उनके पचीनों पर चलने के लिए उन्हें शर्धांजली देने के लिए आज सभी कारेकरताओं को एकत्र किया गया है आनंद विक्रम सिंग ने कहा कि भारत व्याभव की ओर जा रहा है प्रधान मंतरी दिन राट एक करके विकास कारे कर रहे हैं सरकार द्वारा चल रही योजनाओं को भी जानकारी को और बल देने के लिए आज के कारेकरम का आउजन किया गया था उनको याद करते उनकी जन्मजेंटी माद्रक्रम हमारा पास्तिया गटेर होगा पास्तिया पार्टी जन्मजेंटी माद्रक्रम के लिए और उनकी जीवन शहली इसे और उनके पच्चिनों पर चलने के लिए आज सभी कारकरताओं को पतादिकारियों को सम्मलित किया गया था और जो भारत परम वैभव की ओर जा रहा है जिसमें की हमारी एश्रस्वी प्रधान मंत्री पूरा दिन रात एक कर रहा है आज सभी संक्षण के पतादी कारियों और कार करताओं को इकठा करके उने स्ट्थांज्री भी दी गई और अपने कारिशेली को उनमें विलीन करने के लिए बात भी कही गई है इसी के साथ-साथ पार्टी की जो योजनाय चल रही है अलग अलग जनकर लाणकारी होजना है उनको बल देने के लिए इसी काज करें J.B.D. Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace, Rajgharana And the finest banquet hall, Jyoti Garden World-class catering, century air condition, lush green lawns State-of-the-art lightning A perfect venue for wedding, launching and parties Rajgharana and Jyoti Garden A J.B.D. Banquets Enterprise ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल